आपको ये सामने स्क्रीन दिख रहा है?
जी जी जी।
स्क्रीन में ये छह साल के उम्र की बच्चियां हैं। अभी इसको अगर मैं पचपन साल का जो आदमी होता है, ये दिख रहा है?
जी।
अब आप बताइए मुझे, पचपन साल के बुजुर्ग के साथ आप छह साल की बच्ची जो मैंने अभी दिखाया, आप इसको सही समझते हैं?
जी, मैं आ- ऐसे मतलब अ, मतलब बहुत वक्त पहले मैंने देखा कि एक पाँच साल की लड़की ने एक हेल्दी बेबी को जन्म दिया। तो तो ये बात क्लियर हुई कि ये ज़रूरी नहीं कि पाँच साल की या छः साल की या आठ साल नौ साल की जो है ना लड़की जन्म नहीं बच्चे को हो गई, ये बात क्लियर।
रेफरेंस दीजिए, रेफरेंस रेफरेंस दीजिए।
मैं मैं आपको comment सेक्शन में, जी जी, मैंने मैंने कहा ना बहुत अ, स- मतलब टाइम पहले देखा, मैं comment सेक्शन में बाद में सर्च करके आपको अ, मतलब दे दूंगा।
पांच साल की बच्ची ने।
ठीक है।
ठीक कहा है, ठीक कहा है, ठीक है।
तो अब आता हूँ मैं नेक्स्ट बात पे। हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सबसे ज़्यादा किस बीवी से प्यार करते थे?
प्यार को छोड़, मोहम्मद इतना लस्ट करता था कि आयशा को सजदा करता था। और किस जगह पे सजदा करता था? हदीस वेरी क्लियर है। अगर तो आयशा अपनी टांगे लपेट के राइट या लेफ्ट साइड पे टांगे रख लेती थी तो उसकी बुटक्स को सजदा करता था, और अगर वो टांगे एक टांग राइट पे और एक टांग लेफ्ट पे कर लेती थी उसकी टांगों के दरमियान में सजदा करता था। ये हालत थी मोहम्मद के सजदे करने की।
अच्छा जी जी जी, वो क्या प्रॉफिट मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनको ये कहते थे कि मैं आयशा को सजदा करता हूँ?
<laughs> ओ मैन, ओ मैन, आप मुझे ये बताएं कि अगर आप अगर आप नमाज पढ़ रहे हैं और आपके सामने से एक औरत या एक गधा या एक कुत्ता गुजर जाए तो आपकी नमाज बातिल हो जाती है कि नहीं?
बातिल मतलब अगर गुजर जाए तो बातिल मैं मानता हूँ, चलो।
ये सही बुखारी की हदीस है पाँच एक तीन पाँच सौ तेरह। आप रजी Allah अन्हा से फरमाया, मैं रसूल Allah वसल्लम के सामने सो जाया करती थी, मेरे पांव आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने फैले हुए होते थे। जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सजदा करते तो मैं पांव को हल्के से दबाते, मैं इन्हें सुकेर लेती, फिर जब क़याम फरमाते तो मैं इन्हें फैला लेती। इस जमाने में घरों में चाराग नहीं होते थे, मालूम हुआ ऐसा करना भी जायज है। ये जो है ये ब्रैकेट ये आपकी आ, उसके अंदर नहीं है। सो, आपको मल्टीपल हदीसें मिलती हैं कि औरत, लड़की, अगर गधा और कुत्ता अगर नमाज पढ़ते हुए आपके सामने से गुजर जाए तो आपकी नमाज बातिल हो जाती है। मोहम्मद किस हिसाब से आयशा को सजदे कर रहा है? क्या उसका घर सिर्फ तीन फुट बाई पांच फुट के ऊपर मुश्तमिल है कि वो आयशा के बिल्कुल बराबर में खड़ा होकर भी नमाज नहीं पढ़ सकता, उसे आयशा के पैरों में जाके नमाज पढ़नी है? मुझे इस चीज का जवाब चाहिए।
अब मैं जवाब देता हूँ जी भाई। तो आ, म, मतलब मुझे इसके बारे में पहले तो क्योंकि इन मसलों पे जो है मुफ्तियों का कं- मतलब उनको उनको इस पे क्या कहते हैं उनको कंट्रोल होता है, तो मैं या, मुफ्ती साहब को कॉल करूँगा।